Hello everyone, storyteller Shivani में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे W.B. Yeats की एक और poem Among School Children के बारे में। प्रीवियस सारी पोएम्स देखने के लिए आप आई बटन पर क्लिक कर सकते हैं। विलियम बटलर यीट्स एक आयरिश पोएट थे जो ट्वे-, जो ट्वेंटिएथ सेंचुरी के ग्रेटेस्ट पोएट हुए। The stone child इनकी सबसे फेमस पोएम थी। 1923 में इन्हें लिटरेचर में नोबेल प्राइज़ भी मिला। पोएट्री के साथ ही यीट्स ने कुछ प्लेज भी लिखे और इन्होंने अनटिल his death लिखना जारी रखा। Among School Children पोएट की आयरलैंड के वाटरफोर्ड में एक कॉन्वेंट स्कूल में विजिट के बारे में है और ये पोएम 1928 में W.B. Yeats की कलेक्शन द टावर में पब्लिश हुई, जबकि इसे लिखा गया था 14 जून 1926 को। सिंस आयरिश फ्री स्टेट में यीट्स 6 साल के लिए सीनेटर रहे तो इनका आयरिश education के डेवलपमेंट में इंटरेस्ट रहा और Among School Children इसका स्टार्टिंग पॉइंट था। तो चलिए शुरू करते हैं पोएम की line by line explanation. Poem में 8 स्टांजाज हैं और हर स्टांजा में 8 लाइंस हैं जो ओटावा रिमा के फॉर्म में है। I walk through the long school room questioning, a kind old nun in a white hood replies. Poet inspection के लिए एक स्कूल में आए हैं जहां बड़े-बड़े क्लासरूम्स हैं। एक बूढ़ी दयालु नन जो सफ़ेद लिबास में है उनके क्वेश्चंस का आंसर कर रही है। The children learn to cipher and to sing, to study reading books and history. तो स्कूल में कई तरह की एक्टिविटीज़ बच्चों को सिखाई जाती हैं। बच्चे साइफर यानी सीक्रेट राइटिंग जो सिंबल में लिखा जाता है और गाना सीखते हैं, रीडिंग बुक्स और हिस्ट्री पढ़ते हैं। To cut and sew, be neat in everything in the best modern way. और केवल पढ़ना ही नहीं लेकिन बिल्कुल आधुनिक तरीकों से बच्चों को सिलाई कढ़ाई भी सिखाई जाती है और हर काम बच्चे बिल्कुल सफाई से करते हैं। The children's eyes in momentary wonder stare upon a 60-year-old smiling public man. और अचानक ही बच्चों की आंखें आश्चर्य से इस 60 साल के बूढ़े आदमी यानी पोएट को देखती हैं या एकटक देख रही हैं, घूर रही हैं, जो इन सब के बीच खड़ा मुस्कुरा रहा है। I dream of a leaden body bent above a sinking fire. Second stanza में पोएट अपने चाइल्डहुड डेज के बारे में सोचने लगते हैं। लेडाइन बॉडी का मतलब है लेडा और स्वान, जो ग्रीक मिथ के कैरेक्टर्स हैं, जिसमें लेडा बहुत सुंदर थी। यहाँ पोएट मॉडगोन को हेलेन से कंपेयर करते हैं, जो लेडा और स्वान की बेटी थी।
मॉडगॉन से पोएट प्यार करते थे, तो पोएट मॉडगॉन को याद करते हैं जो आग के सामने बैठी है। A tale that she told of a harsh reproof of a trivial event that changed some childish days to tragedy. तो यहाँ मॉडगॉन पोएट को एक इंसिडेंट के बारे में बताई, बताती है कि टीचर ने उन्हें बहुत छोटी सी बात के लिए डांट दिया, जिसके कारण एक नॉर्मल डे एक बुरे दिन में बदल गया। Told and it seemed that our two natures blent into a sphere from youthful sympathy. तो मॉडगॉन की इस बात से ऐसा लगता है जैसे मॉडगॉन और यीट्स एक हो गए हैं, दोनों की नेचर आपस में मिल गए हैं, दोनों ही जवान थे, एक ही एज के थे, तो पोएट भी मॉडगॉन की बातों को समझ पाए, उसके सौरों को फील कर पाए। और else to alter Plato's parable into the yolk and the white of the one shell. या फिर पोएट प्लेटो की थ्योरी के बारे में बात करते हैं कि गॉड ने मैन और वुमेन को एक साथ बनाया, लेकिन कुछ समय बाद दोनों अलग हो गए, लेकिन तब भी दोनों अलग नहीं हैं, दोनों एक अंडे के यॉक और उसके छिलके के समान एक हैं। And thinking of that fit of grief or rage, I look upon one child or to other there. और ये सब सोचते हुए दुख भरी बात जो मॉडगॉन ने उन्हें बताई, तो पोएट एक बच्ची या उन्हीं में से किसी और को जब देखते हैं, and wonder if she stood so at that age, for even daughters of the swan can share. और पोएट को लगता है कि मॉडगॉन भी बचपन में बिल्कुल ऐसी ही दिखती होगी, और चूँकि वो उसे हेलन से, स्वान की बेटी से कंपेयर करते हैं, तो वो भी ह्यूमंस की तरह नॉर्मल लाइफ ही जीती होगी। Something of every peddler's heritage and had that colour upon cheek or hair. जैसे हर किसी पैडलर की विरासत, उसके भी गालों का रंग और बाल इन्हीं बच्चियों के जैसे होंगे। And there upon my heart is driven wild, she stands before me as a living child. और ये सब सोचकर अब उनका दिल उनके काबू में नहीं, मॉडगॉन उनके सामने एक बच्ची के रूप में खड़ी हो ऐसा पोएट फील कर रहे हैं। Her present image floats into the mind, did Quattrocento finger fashion it? अब पोएट मॉडगोन की अभी की इमेज के बारे में याद करते हैं, अभी तो वो भी बूढ़ी हो चुकी होगी, और पोएट रेनेसांस की एक पेंटिंग क्वाट्रोसेंटो फिंगर के बारे में सोचने लगते हैं। Hollow of cheek as though it drank the wind and took a mess of shadows for its meat. यानी अब मॉडगॉन बूढ़ी हो चुकी होगी तो उसके गाल पिचक गए होंगे, जैसे कि वो हवा पीती हो और खाने में परछाइयाँ खाती हो।
And I though never of leaden kind that pretty plumage once. Enough of that. Poet अपनी बात कर रहे हैं कि और मैं कभी लेडन के जैसे नहीं रहा, मेरे सुंदर पंख नहीं थे। फिर पोएट कहते हैं बहुत हो गया। Better, better to smile on all that smile and show there is a comfortable kind of old scarecrow. कि अब पोएट मॉर्गन के बारे में नहीं सोचना चाहते, बेहतर होगा कि वो भी मुस्कुराए जैसे ये बच्चे उनकी तरफ देखकर मुस्कुरा रहे हैं, कि सभी को लगे वो कंफर्टेबल हैं। और पोएट खुद को स्केयर क्रो से कंपेयर करते हैं जिसे मैदान में चिड़ियों को भगाने के लिए खड़ा किया जाता है। येट्स अपनी अधिकतर पोएम में ओल्ड एज और इटर्निटी के बारे में बात करते हैं। What youthful mother a shape upon her lap honey of generation had betrayed. Fifth stanza में येट्स प्लूटो और एरिस्टोटल द्वारा कही गई लाइंस को इन्वेस्टिगेट करते हैं कि जन्म के बाद जब बच्चा माँ की गोद में आता है और माँ को शहद चटाने की एक रस्म होती है। And that must sleep, strike, struggle to escape as recollection और द ड्रग डिसाइड। और यहाँ जब औरत एक बच्चे को जन्म देती है उस समय उसकी सिचुएशन को बताया गया है कि उसे कितना दर्द सहना पड़ता है, दवाइयाँ देकर उसे बेहोश किया जाता है, वो भागने की कोशिश करती है और सब कुछ दवाइयों के द्वारा डिसाइड किया जाता है कि वो होश में रहेगी या बेहोश हो जाएगी। Would think her son did she but see that shape with 60 or more winters on its head. अगर वो बच्चे के जन्म पर ये सोचे कि 60 साल के बाद जब वो बूढ़ा हो जाएगा तो वो कैसा दिखेगा। A compensation for the pang of his birth or the uncertainty of his setting forth. तो क्या जो इतना दर्द सहा माँ ने बच्चे के जन्म के समय, इसके बदले में जो उसे मिला क्या वो योग्य है? अपनी जान को जोखिम में डाला इस बच्चे को जन्म देने के लिए। यानी अगर माँ बच्चे की ओल्ड एज के बारे में सोचने लगे तो क्या वो उसे उतना ही प्यार कर पाएगी? Plato thought nature but a sperm that plays upon a ghostly paradigm of things. यहाँ फिर से पोएट प्लेटो, एरिस्टोटल और पाइथागोरस के थॉट्स के बारे में सोचते हैं। प्लेटो कहते हैं कि ये वर्ल्ड आइडियल वर्ल्ड की बस एक कॉपी है और इसलिए ये रियलिटी से बहुत दूर है। Soldier Aristotle played the toss upon the bottom of a king of kings. Aristotle बताते हैं कि अलेक्जेंडर जो आगे चलकर राजाओं के राजा बने, उसे एरिस्टोटल ने एक बार चाबुक से पीटा था। तो यहाँ पोएट बताते हैं कि टीचर कितने पावरफुल हो सकते हैं। World famous golden thighed Pythagoras fingered upon a fiddle stick of strings, what a star sang and careless muses heard, old clothes upon old sticks to scare a bird.
और वर्ल्ड फेमस पाइथागोरस ने बताया कि सब कुछ सर्कुलर मोशन में घूम रहा है और वो मैथमेटिकली कैलकुलेट करते हैं कि हम जो भी कहते हैं या जो भी साउंड प्रोड्यूस होता है वो सब स्फेयर में कलेक्टेड है। तो पोएट कहते हैं जबकि इन तीनों ने अपनी अपनी फिलॉसफी दी लाइफ को लेकर, लेकिन तब भी ये एजिंग प्रोसेस को रोक नहीं पाए और ये सब भी समय के साथ एक दिन बूढ़े हो गए। Both nuns and mothers worship images, but those candles light are not as those. Nuns और मदर दोनों ही वर्शिप करती हैं, पूजा करती हैं, पर इन दोनों का फेथ अलग है। That animate a mother's reveries, but keep a marble or a bronze repose. Nuns भगवान की पूजा करती हैं, मूर्ति की पूजा करती हैं और माताएँ अपने बच्चे को पूजती हैं, उनसे बहुत प्यार करती हैं। And yet they too break hearts, O, O presences that passion, piety or affection knows. पर इतना प्यार, अफेक्शन और पैशन के बाद भी उनका दिल टूट जाता है। नन्स का फेथ हिल जाता है और माँ को भी दुखी किया जाता है और ये सिर्फ वही जानती हैं। And that all heavenly glory symbolize, O self-born mockers of man's enterprise. और ये जितनी भी पूजा है, स्तुति है, सिंबलाइज करती है, ये सारे उद्यम, ये सब वे अपने मन से, अपनी भावनाओं के कारण करते हैं और बाद में दुखी होते हैं और इसलिए इंसान खुद उपहास के लायक है। Labor is blossoming or dancing where the body is not bruised to pleasure soul. श्रम वहीं फलता फूलता है जब आत्मा को खुश करने के लिए शरीर को ठेस नहीं पहुंचाई जाए या चोट नहीं दी जाए। Nor beauty born out of its own despair, nor blear-eyed wisdom out of midnight oil. और ब्यूटी भी दुख से, निराशा से जन्म नहीं लेनी चाहिए। नॉलेज के लिए विजडम जरूरी नहीं, आँखें धुंधली नहीं होनी चाहिए। यानी लाइफ में सारी चीज़ें ज़रूरी तो हैं, लेकिन इतनी भी नहीं कि एक के लिए दूसरे को चोट पहुंचाई जाए या सिर्फ एक पर ही कंसंट्रेट किया जाए। O chestnut tree, great rooted blossomer, are you the leaf, the blossom or the bole? यहाँ पोएट चेस्टनट ट्री को पर्सोनिफाई करते हैं कि चेस्टनट ट्री जिसकी जड़ें गहराई तक है और उसे हम फुलनेस में देखते हैं, ना कि सिर्फ उसकी पत्ती को या फूल को या तने को। O body swayed to music, O brightening glance, how can we know the dancer from the dance?
जब शरीर धुन पर झूमता है और जो चमकीली नज़र होती है कि क्या हम डांसर को डांस से अलग कर सकते हैं? डांस और डांसर दोनों एक है। ठीक ऐसा ही लाइफ के साथ भी होता है। अगर हम पोएट को अभी बूढ़ा देख रहे हैं तो हमें भी उन्हें एज अ फुल देखना चाहिए। वो वो चाइल्डहुड, मैनहुड और एडल्टहुड सभी की एसेंस हैं और इस तरह से पोएम ख़त्म हो जाती है। Thank you.